हेलो दोस्त आप सभी का स्वागत अमारी यूटूब चैनल एर फोर्स नेवी स्टडी पर तो यहाँ पर आपके इंडिया जोगर्फी पार्ट टू की वीडियो आ चुकी है ठीक है जो नेवी एमार की त्यारी कर रहे हैं उसके लिए जो की 2021 का बहचे उसके लिए आपके पहले भी वीडियो प्रवाइडिड कर चुके हैं और भारत का बहुल की फर्स्ट वीडियो का लिंक आपको डिक्शन में मिल जाएगा वहाँ से आप उसको देख सकते हैं जिन्होंने फर्स्ट वीडियो बारत का बहुल को नहीं देखिए ठीक है उससे अच्छे समझ में है कि इसके बाद आप दूसरी वीडियो देख पाएंगे जो कि आप सभी जानते हैं कि यहां पर जो भी कॉंसेप्ट है लिये जा रहे हैं वो की बेस्ट लिये जा रहे हैं और बहुती ज़्याद इंपोर्टेंट कुशन लिये जाए हैं और सारी चीज़े यहां पर अच्छे तरह आपको मेंसन की जाएगी आपके graph दारा भी समझाई जाएगी कहीं पर भी YouTube पे इस तरह का mention आपको नहीं मिलेगा जो कि इस YouTube चैनल पर आपको provided किया जाएगा तो जो भी student नीवी MR की त्यारी कर रहे हैं और जो की special की जिक्के की त्यारी कर रहे हैं उनके लिए best channel है पहले बता दो आपको continue आपने बढ़िये तरीके से महनत करनी है और पूर अच्छे तरीके से सारे procedure को समझना है और इसके साथ ही जो आपका काम है वो आप काम continue करते रहे like, share और subscribe continue करते रहे और इसके साथ ही जो हमारा काम है continue video provided करना कल भी बच्चों के comment आ रहे थे कि सर आप daily video provided नहीं करते बहुत पहले भी बता दिया daily video provided होगी आज भी आपके आचुके देख सकते हो ठीक है और daily class available रहेगी best of luck और यहाँ पर भूगोल पार्ट है उस second को यहाँ पर हम लेकर आचुके हैं तो इस चीज़ को समझे कि यहाँ पर भूगोल का पार्ट है इससे अब की बार navy MR में AA SSR में कौन-कौन से question है वो पूछे जा सकते हैं बहुत ही ज़्यादा important question लिए गए है जो भी कई बच्चों को यहाँ पर पता भी नहीं होगा बहुत ही ज़्यादा important है बैस अपने बैट के देखने लग जाया करो ठीक है जिससे आपको पूरा concentration मिले और पूरी आप चीज़ों को पड़े मैं यहाँ पर आपका जैसे जो भी आपको पता है navy में fixed topic आते है navy MRSSR में जो भी fixed topic आते हैं अब उसमें से पहले क्या है तो होता था कि उपर-उपर से question आते थे लेकिन आप जैसी बच्चों की संक्या बढ़ी है आपको बता है 3-4 लाग बच्चे navy MR में exam देते हैं तो 400-500 agency होती है तो जिन बच्चों का exam प्राप्त करना है तो जो वे topic दे रखे navy MR में उनमें आमें deeply पढ़ना है तो यहां पर हम वो ही portion करेंगे कि जो topic है उनको deeply से deeply और important portion के अंसर बिना रटे पढ़ेंगे ठीक है यह हमारा उद्देश से रहेंगे तो पहले चलते हैं first question की तरफ और thank you कि कल जिन जिन बच्चों ने यहां पर comment किया ठीक है उन्होंने comment किया कि अपनी presentation भी दर्शाई की वी active है और दूसरा उन्होंने जो भी कल का सवाल था उसमें हमने देखा कि अफगानिस्तान है वो सबसे कम है भारत के साथ सीमा रेखा लगाता है वो भी हमने ठीक है तो भूत बढ़िया यहां पर जादतर बच्चों ने सही जवाब दिया question number first चलते हैं आज आते हैं भारत का बोगोल second part है तो भारत वे चीन के मद्दे सीमा रेखा को क्या कहते हैं जोकि जादतर बच्चों को पता होगा ठीक है तो यहां पर क्या हो जाएगी यह option रेटर जागा भारत वे चीन के मद्दे जो सीमा रेखा है उसको make mount रेखा कहते हैं दूसरा यहां पर clear करवा दू कि red clip रेखा कीशे कहते हैं भारत और पाकिस्तान के मद्दे की रेखा को red clip ब्रेका कहते हैं और पाक जल संदी है उसको यह मत समझना है कि जो पाकिस्तान है कि यो पाकिस्तान और भारत के मद्दे नहीं यह पाकिस्तान भारत के मद्दे ने उकरके पाक जल संदी है तो यह भारत और स्रिलंका के मद्दे हैं देखें, second number question आजाता है, second number question है, वर्तमान में भारत वे पाकिस्तान सीमा रेखा है, तो यहाँ पर मैं कहूँगा, इन में से कोई नी, अब आप कहूँगे सब आपने गल्त बता है, हमने तो पढ़ाए कि डुरंड रेखा है, भाई डुरंड रेखा वर्तमान में नहीं है, क् हम यहाँ पर मानचितर में देखते हैं, तो गोर करते हैं, तो यहाँ पर कहा है कि यह पार्ट इंडिया का पहले से अवलेबल है, यह पार्ट ऐसे, ठीक है, तो इसमें से कहा है, कि जो पियो के छेतर है, उसका कबजा पाकिस्तान में कर लिया है, इसलिए यह पास्ट टाइ वर्तमान में जो भी सवाल आएगा तो वर्तमान में ये दी पूछा जाए भारत वा पाकिस्तान के मद्दे तो B option right नहीं होगा, D option right होगा, इनमें से कोई नहीं, important सवाल है, नीवी MR में आ सकता है, बच्चे खूब गल्त करेंगे, मुझे इस चीज़ का पता है, क्योंकि पढ लगे कि अपने वीडियो अच्छे तरह देखिए और हमें भी motivation मिलें, तीसरा क्यूशन, भारत पाक जल संदी के साथ, बार से जुड़ा होगा देश, जैसा कि मैंने बता है, पाक जल संदी के साथ, C option हो जाएगा, कि स्रिलंका आ जाएगा, अब अगला क्यूशन चलता है, बहुती अच्छा सवाल है, question number 4, साड़े 82 डिगरी पूर्वी देशा अंतरेका भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है, तो बहुती अच्छा सवाल है, यहाँ पर आठ मत कर देना, यह मैं करकर एखा नहीं पूछ रहा, यहाँ पर मैं पूछ रहा हूँ कि पूर्व जाना चाहिए, अगला question number 5, वा चलते हैं, उसको देखते हैं, question number 5, करकर एखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है, जो कि शाड़े देश, 80 डिगरी रेखा होते हैं, तो कितने राज्यों से होकर गुजरती है, तो ए उप्सन राइट हो जागा कितने राज्यों स होकर गुजरती है और इसके साथ ही यहाँ पर नीचे की तरफ दिया गया है जो की मिजोरम भी यहाँ पर हो जाएगा जो की इनसे होकर गुजरती है तो आप देख सकते हैं कुनके राज्यों से होकर गुजरती है आप इस चीज को मैंसरू में देख सकते हो यहाँ पर जैसे ही करक रेखा ठीक है तो मेरी साब से आप सब्सक्राइब क्योंगे continue हमने अच्छी तरह आप पर progression room में यहाँ पर समझाया है ठीक है और यहाँ हम बात करें यहाँ पर कौन सी रेखा हम बात करें कि जो देशांत रेखा बात कर रहे थे वो यहाँ से ऐसे उकर जाती चतिस गड़ होती हुई उडिशा अंदर परदेश इस तरह होते हुए निकलती है ठीक है तो यहाँ पर एक ही हो जाएगा और दूसरा चतिस गड़ हो जाएगा और तीसरा उडिशा हो जाएगा चोथा अंदर परदेश हो जाएगा ठीक है ये सबी चीजे हो जाएगी ठीक है तो मेरे साब से समझ चुके होंगे आम मैप के अंसारे इस चीज़ का च्छेतर है समझ सकते हैं अगले क्यूशन चलते हैं क्यूशन नमबर छटा चलते हैं तो ये भी बहुत अच्छा सवाल है भारत का ऐसा राज्य जो अन्य राज्यों के साथ सीमा लगाता है सबसे ज़्यादा सरवादिक सीमा कौन सा राज्य है वो लगाता है भारत का ऐसा राज्य तो ये भी बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट सवाल है तो C option राइट हो जगा उत्तर परदेश है जो अन्य राज्यों से सरवादिक सीमा लगाता है Q7 पर चलते हैं किस राज्य की तरट्रे का सरवादिक लंबी है तो यहाँ पर C option राइट हो जगा गुजरात राज्य की तरट्रे का सरवादिक लंबी है और यदी पूछा जाए कि दूसरे नंबर पर सरवादी तर्ट्रेखा किसकी लंबी है तो यहां पर B-Option राट हो जोगा अंदर परदेश की है ठीक है तो ध्यान लगना Question number 8 होए इस पर चलते है Question number 8 होए तीनों और से बांगलादेश से घिरा राज्य है जो कि आप देख सकते हो कि यह सवाल पुछा गया था AA SSR के एक्जाम में और जो AA SSR के एक्जाम में पुछा जाता है लगबख वही सवाल MR के एक्जाम में भी आपको देखने को मिलती है तो यह सवाल पुछा गया था जब AA का online एक्जाम होगा था दूसरी बार उस समय तो तीनो और से गिरावा राज्य कौन सा है तो यहां पर सी उप्षन राड़ जाएगा तिरपुरा ठीक है बांगलादेश से तीनो और से जैसा कि हम जूम करके यदि ग्राफिय में देखें तो आप ग्राम में देख सकते होगी यहां पर यह है तिरपु चलते हैं किश्य नमबर नाइन वा ठीक है अब यह भी बहुत अच्छा सवाल है भारत में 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 मार से जोड़ने वाला दर्रा क्या है कई बार नेवी मार में पूछ लिया जाए कि भारत में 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 मार को जोड़ने वाला दर्रा कौन सा है तो क्योंकि दर्रा है और यह आ अच्छा सवाल है जीवित जड़पुल पाजा जाता है मैंने कई एक्जाम में देखा है इसलिए यहां पर दिया क्योंकि नेवी अमार डबल अससर में भी पुछा जा सकता है तो आपको उप्शन देना है असम आएगा मेगाल लियाएगा सी पसिमंगाल और डी मनिपूर पूरी हमारी टेक्निकल टीम जुड़ी हुई है आपको एक अच्छा कॉंसेप्ट परदान करने के लिए और यदि आप कंटिन्यू वीडियो प्रजेंट रहते हो तो आपको यहां पर यह सभी जो प्रेक्टिस के लिए आपको पीडियेफ है वो भी मिल जाएगा ठीक है त